तो आपने देखा कि कंपनी अपनी balance sheet schedule three part one के अकॉर्डिंग किस तरह से बनाती है। अब आइए देखते हैं कि इस बैलेंस शीट में जो शीर्षक और उप शीर्षक दिए गए हैं, यानी टाइटल और सब टाइटल हमने देखे, अब वास्तव में उसके अंतर्गत किन किन मदों को लिखा जाता है और इनके बारे में थोड़ा सा विस्तार से जानने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं कि कंपनी के चिट्ठे की जो विषय वस्तु होती है वो दो भागों में बटी होती है। कौन-कौन से दो भाग होते हैं? एक तो कंपनी अपनी इस बैलेंस शीट में विभिन्न प्रकार के समता और दायित्वों का उल्लेख करती है और दूसरा ये अपनी बैलेंस शीट के अंतर्गत संपत्तियों यानी कि एसेट्स का उल्लेख करती है। अब यहाँ पे अगर हम बात करें, सबसे पहला जो इसका शीर्षक है, टाइटल है समता और दायित्वों का, तो इसके अंतर्गत कुछ अलग-अलग पॉइंट्स इसमें जुड़े रहते हैं इन समता और दायित्वों के अंतर्गत। सबसे पहला जो इसके अंतर्गत उपशीर्षक होता है वो होता है अंशधारियों का कोष यानी कि शेयर होल्डर्स फंड। दूसरा इसके अंतर्गत उल्लेख किया जाता है अंश आवेदन की राशि जब तक कि आवंटन ना हुआ हो, यानी कि share application money pending allotment. तीसरा जो इसके अंतर्गत उल्लेख किया जाता है वो होता है गैर चालू दायित्व यानी कि नॉन करंट लायबिलिटीज। और अगला जो इसके अंतर्गत आता है वो होता है चालू दायित्व यानी कि करंट लायबिलिटीज। अब अगर हम बात करें कि ये जो अलग-अलग चार पॉइंट्स दिए गए हैं इसके अंतर्गत किन-किन मदों को शामिल किया जाता है, तो सबसे पहले हम देखते हैं अंशधारियों का कोष यानी कि शेयर होल्डर्स फंड के अंतर्गत कौन-कौन से उपशीर्षक शामिल किए जाते हैं। तो सबसे पहले इसमें अंश पूंजी को शामिल किया जाता है और अंश पूंजी के बारे में जैसे कि हमने पिछले अध्याय में देखा था कि किस प्रकार अंश पूंजी अलग-अलग भागों में विभाजित होती है। आइए देखते हैं इसके अंतर्गत कौन-कौन सी अंश पूंजी को शामिल किया जाएगा। सबसे पहले तो आती है अधिकृत पूंजी, अधिकृत अंश पूंजी यानी ऑथराइज्ड शेयर कैपिटल। उसके बाद हम देखते हैं निर्गमित यानी कि इशूड शेयर कैपिटल, और फिर हम इसमें शामिल करते हैं प्रार्थित यानी कि सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल। उसके बाद हम इसमें शामिल करते हैं मांगी गई पूंजी यानी कॉल्ड अप शेयर कैपिटल। अगला आता है चुकता या दत्त पूंजी यानी कि पेड अप शेयर कैपिटल। और इसके बाद हम इसमें देखते हैं अप्राप्त या बकाया यानी कि कॉल्स इन एरियर, जिसके बारे में हमने पिछले अध्याय में काफी विस्तार से जाना है। और साथ ही इसमें शामिल किया जाता है संचित पूंजी यानी कि रिजर्व कैपिटल। तो अंश पूंजी के अंतर्गत ये जो बहुत सारे उपशीर्षक, बहुत सारी मदें इसमें जो शामिल की जाती है, आइए उनके बारे में विस्तार से जानें। तो सबसे पहले हमने देखा कि इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है अधिकृत अंश पूंजी।
ऑथराइज शेयर कैपिटल वास्तव में ये अधिकतम पूंजी को दर्शाती है कंपनी की, यानी ये एक लिमिट, एक सीमा होती है जिससे ज़्यादा के अंश कंपनी कभी भी निर्गमित नहीं कर सकता। तो इसे हम शामिल करते हैं, ये जो राशि होती है उसे हम शामिल करते हैं अधिकृत अंश पूंजी के अंतर्गत। दूसरा जो है वो है निर्गमित अंश पूंजी, इशूड शेयर कैपिटल। जो भी कंपनी की अधिकृत पूंजी है उस पूरी पूंजी की जरूरत कंपनी को एक साथ नहीं पड़ती है, बल्कि टुकड़े-टुकड़े में जैसे-जैसे समय के अनुसार कंपनी को पूंजी की जरूरत पड़ती जाती है वैसे-वैसे कंपनी अपने अंशों को निर्गमित करती जाती है। इस टॉपिक के बारे में हमने प्रैक्टिकली बहुत अच्छे से जाना था जब हम कंपनी वाला चैप्टर देख रहे थे। फिलहाल यहाँ पर केवल ये जान लेना जरूरी है कि ये जो निर्गमित पूंजी है, इशूड शेयर कैपिटल है, वास्तव में ये वो शेयर कैपिटल है जितने के लिए कंपनी अंश बेचना चाहती है, यानी कि अंश खरीदने के लिए जनता को आमंत्रित करती है। अब इसी क्रम में हम आगे देखते हैं प्रार्थित पूंजी, सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल। हमने देखा कि किस प्रकार कंपनी ने अपनी आवश्यकता के अनुसार अंश पूंजी को आ, के लिए जनता को आमंत्रित किया, एप्लीकेशन मंगाए। उसमें से जितने शेयर्स को खरीदने के लिए जनता से एप्लीकेशन आए, जितने अंशों को खरीदने के लिए जनता ने आवेदन किया, वो जो राशि होती है वो प्रार्थित पूंजी यानी कि अप्लाइड शेयर कैपिटल या जिसे हम कहते हैं सब्सक्राइब्ड शेयर कैपिटल कहलाती है। इसी के साथ अगला जो जुड़ा हुआ होता है वो कॉल्ड अप कैपिटल यानी कि प्रार्थित पूंजी कहलाती है। वास्तव में जितने अंशों के लिए आवेदन प्राप्त हुए कंपनी उन पूरे अंशों को कई बार आवंटित नहीं करती है। इसके कई कारण होते हैं। कुछ लोग ऐसे होते हैं शेयर होल्डर्स जिनको कंपनी शेयर इशू नहीं करना चाहती, या कई बार जो एप्लीकेशंस होते हैं वो जो निर्गमित अंश होते हैं उनकी तुलना में अधिक मात्रा में प्राप्त हो जाते हैं, तो जो एक्सेस नंबर ऑफ शेयर वहां पर बच जाती है, जो अमाउंट उसको वापस करना पड़ता है। तो ऐसे बहुत से कंडीशन होते हैं जब जितने के लिए प्रार्थना पत्र प्राप्त होता है उससे कम के लिए अंशों का आवंटन किया जाता है। दूसरी एक बात ये कि जितने अंशों के लिए आवेदन प्राप्त होते हैं उन पूरे अंशों पर कंपनी जो है एक साथ पूरी राशि नहीं मांगती। हमने शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में देखा था कि किस प्रकार कंपनी अपने अंशों की जो राशि होती है उसको अलग-अलग किस्तों में मांगती है। जैसे कुछ जो अमाउंट है वो तो आवेदन पर प्राप्त हो जाते हैं, कुछ अमाउंट अलॉटमेंट पे मिलते हैं, कुछ तीन जो कॉल्स होती है first second and third and final call, उसके अंतर्गत कंपनी अंशों की राशि को प्राप्त करती है। तो अब जब हम बात कर रहे हैं प्रार्थित यानी कि कॉल्ड अप शेयर कैपिटल की, तो यहाँ पर कंपनी को जितनी पूंजी की आवश्यकता पड़ती है उतनी पूंजी के लिए वो जनता के सामने अपनी मांग रखती है। तो ये जो मांगी गई राशि होती है अंशों पर, उसे ही हम प्रार्थित पूंजी यानी कि कॉल्ड अप शेयर कैपिटल कहते हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं चुकता या दत्त पूंजी। जितने कैपिटल्स मांगी गई है, जितने शेयर्स पे पैसे मांगे गए हैं कंपनी के द्वारा, कई बार जरूरी नहीं होता है कि सारे के सारे जो शेयर्स है उस पे पैसा प्राप्त हो जाए। कुछ शेयर होल्डर्स ऐसे होते हैं जो निश्चित समय तक उन अंशों पर राशि का भुगतान कंपनी को नहीं करते हैं। जैसे कि हमने फॉरफीचर ऑफ शेयर वाले चैप्टर में देखा कि बहुत से अंश जिस पर कंपनी बार-बार अंशों की राशि मांगती है लेकिन वो नहीं देते, और एक टाइम ऐसा आता है कि कंपनी उनके अंशों को फॉरफिट कर लेती है, उनके अंशों का हरण कर लेती है। तो वास्तव में कितनी, हमने कितनी राशि मांगी और जनता ने कितनी राशि दी, इसको ध्यान में रखना है। और जितनी राशि जनता से हमको प्राप्त हो गई है, हमको मिल गई है, उसके लिए हम प्रयोग करते हैं चुकता पूंजी यानी कि पेड अप कैपिटल का। इसी क्रम में हम आगे देखते हैं अप्राप्त या बकाया, कॉल्स इन एरियर, जिसके बारे में हमने शेयर कैपिटल में बहुत अच्छे से पढ़ा है। जो जिन अंशों पर मांगी गई राशि का भुगतान अभी तक प्राप्त नहीं हो पाया है, उन अंशों को की जो राशि होती है उसको हम कॉल्स इन एरियर बोलते हैं, यानी कि बकाया राशि कहते हैं। अब नेक्स्ट इसमें हम शामिल करते हैं संचित पूंजी यानी कि रिजर्व कैपिटल जो होता है। और रिजर्व कैपिटल के बारे में हम ये जान लें कि इसका जो प्रयोग होता है, रिजर्व की गई जो संचित की गई जो पूंजी होती है उसका प्रयोग केवल तभी किया जाता है जबकि कंपनी का विघटन हो गया हो, समाप्त हो गई हो। दूसरा जो इसका टॉपिक है बैलेंस शीट के अंतर्गत शामिल किया जाता है सेकंड, वो है संचय और आधिक्य, रिजर्व एंड सरप्लस। और रिजर्व एंड सरप्लस की बात करें तो वास्तव में ये संचय जो होता है वो लाभ का ही एक भाग होता है। लाभ में से एक हिस्सा जो है वो रिजर्व कर लिया जाता है। दूसरी इसके बारे में एक महत्वपूर्ण बात यह कि जो अविभाजित लाभ में से संचित किया जाता है उसे ही रिजर्व के अंतर्गत हम शामिल करते हैं। लाभ जो होते हैं कंपनी के वो दो भागों में बटे होते हैं। कुछ लाभ ऐसे होते हैं जिनको बांटने योग्य जो होते हैं, जिनको अंशधारियों में वर्गीकृत बांटा जाता है, लेकिन कुछ लाभ ऐसे होते हैं जो अविभाज्य लाभ होते हैं जिनको बांटा नहीं जाता, या तो इनके बारे में नियम होता है कि ये कंपनी के समापन के दौरान ही इनका यूज़ किया जाएगा, और या फिर कभी कोई परिस्थिति आती है जिससे कंपनी को कहीं पे धन की हानि हो रही हो या पैसे की कहीं पे पूर्ति करनी हो तो वहाँ पर इनका यूज़ किया जाता है, तो जिसे हम बोलते हैं अविभाज्य लाभ, जिसे कंपनी के कार्यकाल में बीच में कहीं किसी को बांटा नहीं जाता है। तो जब हम बात करते हैं यहाँ पर संचय और रिजर्व की, तो ये एक ऐसा रिजर्व होता है, एक ऐसा लाभ होता है जो अविभाज्य होता है।
एक और चीज़ इसके बारे में जान लें कि इसे पूंजी संचय, पूंजी शोधन या फिर अंश प्रब्याजी के नाम से भी जाना जाता है। और अच्छे से संचय और आधिक्य को समझने के लिए आइए इसकी एक परिभाषा देखते हैं। तो आपने देखा कि क्या है संचय और आधिक्य। आइए अब देखें कि इसके उप शीर्षक क्या है, यानी कि इसके अंतर्गत किन किन मदों को शामिल किया जाता है। तो सबसे पहले इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है पूंजी संचय, यानी कि कैपिटल रिजर्व। अब वास्तव में कैपिटल रिजर्व एक ऐसा रिजर्व होता है जो पूंजीगत लाभ में से निकाल कर बनाया जाता है। पूंजीगत लाभ जो होते हैं काफ़ी बड़ी इनकी राशि होती है और लंबे समय तक इनसे लाभ प्राप्त किया जा सकता है, तो उसमें से निकाल कर ये बनाए जाते हैं। और दूसरा यहाँ यह देखा जाता है कि ये जो संचय होते हैं ये अंशधारियों को लाभांश बांटने के लिए प्रयोग में नहीं लाए जाते, बल्कि एक रिजर्व के रूप में ये अलग रख दिए जाते हैं। एक और बात इनके बारे में ये है कि ये जो संचय है इनका निर्माण किन किन मदों के अंतर्गत किन में से निकाल कर इस संचय को, इस रिजर्व को बनाया जाता है, इस पर एक नज़र डालें तो यहाँ हम देखते हैं कि सबसे पहले जब्त अंशों के पुनर्निर्गमन पर जो लाभ होता है उसकी जो राशि होती है उसमें से ये संचय बनाए जाते हैं। कई बार हमने देखा कि जब अंशों का को फॉरफिट कर लिया जाता है, उनको उनका हरण कर लिया जाता है, तो नेक्स्ट जो प्रोसेस होता है वो ये होता है कि अब इन हरण किए गए अंशों को हम पुनर्निर्गमित कर देते हैं। कई बार ये हरण किए गए अंश प्रीमियम पर निर्गमित किए जाते हैं। अगर सम मूल्य पर निर्गमित किए जाएं तो ना लाभ होता है ना हानि। बट्टे पर निर्गमित किए जाएं तो भी बहुत कम संभावना होती है कंपेयर करने पर कि लाभ हो रहा है या हानि। लेकिन प्रीमियम पर जब निर्गमित किए जाते हैं तो काफ़ी संभावना होती है कि पिछले निर्गमन से इस निर्गमन में आधिक्य होगा और लाभ होगा। तो ऐसे जो लाभ होते हैं जो हरण किए गए अंशों के पुनर्निर्गमन से प्राप्त होते हैं, उनमें से जो राशि होती है वो पूंजी संचय में ट्रांसफर की जा सकती है। दूसरा एक ये देखा जा सकता है कि जब हम किसी चालू व्यवसाय को क्रय करते हैं तो उसके लिए हम जो क्रय मूल्य देते हैं और उस व्यवसाय की जो संपत्ति होती है, दोनों को हम कंपेयर करके देखते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि क्रय मूल्य से ज़्यादा की तो उसकी संपत्ति होती है। अब ऐसे कंडीशन में इन दोनों का जो डिफरेंस है, आधिक्य है, अब वो वास्तव में एक प्रकार का लाभ है और इस लाभ को पूंजी संचय में ट्रांसफर किया जा सकता है। और तीसरा जो इसका महत्वपूर्ण पॉइंट है, तीसरा जो उपशीर्षक है, उसके अंतर्गत हम शामिल करते हैं समामेलन के पूर्व के लाभ। कई बार कंपनी के समामेलन से पहले ही कुछ लाभ की स्थिति बन जाती है, कुछ लाभ होता है, तो उनको भी हम रिजर्व करके रख लेते हैं और पूंजी संचय में हम उनको ट्रांसफर कर सकते हैं।
ये तो रही पूंजी संचय की बात। अब दूसरे उपशीर्षक की हम बात करें तो हमारे सामने आता है पूंजी शोधन संचय। रिडम्पशन के बारे में हमने देखा कि किस प्रकार हम डिबेंचर्स के रिडम्पशन करते हैं, कहाँ कहाँ से उसमें पैसा हम भुगतान करते हैं। वास्तव में एक ऐसी स्थिति होती है जब ऋण पत्र धारियों के को जो समय दिया गया रहता है या तो वो समाप्त हो जाता है या समय समाप्ति के पूर्व ही रिडम्पशन यानी कि शोधन करना पड़ता है। तो कहाँ से ये शोधन किया जाए उसके लिए पहले से ही एक रिजर्व, एक संचय बना लिया जाता है जिसे पूंजी शोधन संचय के नाम से जाना जाता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण, तीसरा जो उपशीर्षक इसके अंतर्गत हम शामिल करते हैं वो होता है प्रतिभूति प्रीमियम संचय। वास्तव में जब हम प्रतिभूतियों का निर्गमन करते हैं तो जैसे कि हमने पिछले अध्याय में देखा, तीन स्थितियां हमारे सामने आती हैं। एक तो हम समूल्य पर निर्गमन करते हैं, एक बट्टे पर और तीसरा प्रीमियम पर। तो वास्तव में जो प्रीमियम की राशि होती है वो एक प्रकार का लाभ होती है और यही जो प्रीमियम की राशि होती है उसको हम लाभ मानते हुए प्रतिभूति प्रीमियम संचय खाते में ट्रांसफर कर देते हैं। एक उपशीर्षक इसके अंतर्गत आता है ऋण पत्र शोधन संचय। चाहे कोई भी कंपनी हो उसको प्रत्येक वर्ष किन्हीं न किन्हीं ऋण पत्रों का शोधन करना ही पड़ता है। अब इन ऋण पत्र के शोधन के लिए राशि कहाँ से आएगी, इसके लिए कंपनी खुद से ही अपने से एक शोधन संचय, एक रिजर्व बना लेती है, रिडम्पशन रिजर्व बना लेती है और उसमें प्रत्येक वर्ष एक निश्चित राशि जो भी उसके पार्षद नियम या अंतर नियम में वर्णित की गई हो, एक निश्चित राशि को उसमें ट्रांसफर करते जाती है। और फिर कभी भी अगर कंपनी को ऋण पत्रों के शोधन पर पैसे की जरूरत पड़ती है तो इन्हीं शोधन संचय में से वो निकाल कर फिर ऋण पत्रधारियों को राशि का भुगतान कर सकती है। अब हम देखें इसका अगला उपशीर्षक जो है जिसे हम कहते हैं पुनर्मूल्यांकन संचय। तो वास्तव में ये एक प्रकार की ऐसी संचिति है जिसका निर्माण संपत्तियों के मूल्य में कमी या वृद्धि के आधार पर किया जाता है। जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं तो हम पिछले बैलेंस शीट से पिछले साल की जो स्थिति रहती है कंपनी की उससे हम तुलना करते हैं, कंपेयर करते हैं। और एक दूसरी बात ये भी है कि प्रारंभ में संपत्तियों की जो स्थिति रहती है वो वर्ष के अंत में, यानी कि जब कोई भी कंपनी अपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स क्लोज करती है तो वहाँ पर ये देखा जाता है कि संपत्तियों के मूल्य में कमी हुई है या वृद्धि हुई है। तो ये दोनों ही कंडीशंस बन सकती है, बहुत नॉर्मल है, संपत्तियों का मूल्य कम भी हो सकता है और ज़्यादा भी हो सकता है। तो अगर संपत्तियों के मूल्य में वृद्धि हुई है तो वो एक प्रकार का लाभ है और ये जो लाभ होता है उसको हम यहाँ पर जो पुनर्मूल्यांकन संचय है उसमें ट्रांसफ़र कर देते हैं। और अगर हानि होती है तब तो किसी प्रकार का कोई बैलेंस, कोई लाभ हम ट्रांसफ़र नहीं कर पाते, लेकिन लाभ की दशा में ये जो संचय है उसमें जो उसका क्रेडिट बैलेंस है वो ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। और साथ में यहाँ पर एक ध्यान ये भी रखना होता है कि ये जो लाभ या आधिक्य यहाँ पर प्राप्त होता है उसको अंशधारियों में नहीं बांटा जाता, बल्कि एक संचिति के रूप में वो जमा कर दिया जाता है।
अगले इसके उपशीर्षक की बात करें तो हम यहाँ पे देखते हैं कि अंश विकल्प बकाया लेखा। इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि कंपनी जब अंश, अपने अंशों का निर्गमन करती है जनता के सामने, तो निर्गमन से जो राशि प्राप्त होती है वो और अंशों का जो बाजार मूल्य होता है उस समय, दोनों के बीच जो डिफरेंस आता है, अगर वो अधिक आ रहा है, सरप्लस आ रहा है, तो ये जो राशि है उसे हम अंश विकल्प बकाया लेखा, जिसे हम शेयर्स ऑप्शन आउटस्टैंडिंग अकाउंट कहते हैं, इसके अंतर्गत हम इसको दर्शाते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो जो इसका उपशीर्षक आता है वो आता है कर्मचारी क्षतिपूर्ति कोष। तो प्रत्येक कंपनी वर्ष के प्रारंभ से ही कर्मचारियों के क्षतिपूर्ति के लिए एक कोष बना देती है, एम्प्लॉयमेंट, जिसे हम एम्प्लॉय कंपनसेशन फंड कहते हैं, और एक निश्चित धनराशि जो है उस कोष में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। अगर कार्य के दौरान किसी भी प्रकार से कर्मचारी को कोई क्षति पहुंचती है तो उस उनको जो कंपनसेशन देना होता है उसकी आपूर्ति इसी कोष के अंतर्गत की जाती है। तो ये हम देख रहे थे संचय और आधिक्य जो मेन टॉपिक है उसमें कौन-कौन से सब टॉपिक यानी कौन-कौन से उपशीर्षक आते हैं। अब हम चलते हैं अपने अगले मेन टॉपिक जिसे हम कहते हैं शेयर वारंटो यानी अंश अधिपत्र के जो प्राप्ति होती है उसके अंतर्गत हम किन-किन मदों को शामिल करते हैं। तो इसमें हम देखते हैं कि ये एक ऐसा प्रलेख है जिसमें इस बात का उल्लेख किया जाता है कि जो अधिपत्र का जो वाहक है, जो जिसके पास शेयर वारंट ये जो लेटर है उसको वास्तव में उसके अधिकार को दर्शाता है और ये बताता है कि अधिपत्र के वाहक को इसमें जो उल्लेख किया गया है जितने अंशों का उतने अंशों की राशि को वो प्राप्त करने का अधिकारी होता है। और उसके बाद जो नेक्स्ट हमारा मेन टॉपिक आता है वो आता है अंश आवेदन राशि जब तक आवंटन ना हो। शेड्यूल थ्री पार्ट वन में हमने जिस बैलेंस शीट को देखा उसका जो सेकंड मेन टॉपिक है वो है अंश आवेदन की राशि, लेकिन आवंटन ना हुआ हो। कई बार ऐसा होता है कि अंशों पे आवेदन की राशि तो प्राप्त हो गई है लेकिन अभी तक हमने आवंटन नहीं किया है, तो आवंटन के पूर्व की जितनी राशि होती है जो कि अंशों के आवेदन पर प्राप्त हुई है उस पूरी की पूरी राशि को हम इसके अंतर्गत शामिल करते हैं। और साथ ही साथ हम ये भी ध्यान रखते हैं कि इसमें अगर कोई ओवर सब्सक्रिप्शन आता है या कॉल्स इन एरियर आता है और साथ ही साथ अगर कोई अन्य चालू दायित्व आता है तो वो सारी राशि जो होती है वो बैलेंस शीट के दायित्व साइड में लिख दी जाती है। अब ये जो दायित्वों की हमने बात कही इनको हम दो भागों में बांटकर इनकी प्रविष्टि करते हैं। पहला जो होता है वो होता है चालू दायित्व और दूसरा जो होता है वो होता है गैर चालू दायित्व।
यहाँ पर सबसे पहले हम देखें कि चालू दायित्व क्या है, तो ऐसे दायित्व जो बैलेंस शीट बनाने की तिथि के 12 माह के भीतर यानी कि एक वर्ष के भीतर भुगतान योग्य होते हैं, या दूसरा हम इनके लिए शब्दों का प्रयोग करें तो एक नई बात जो हमको सुनने को मिलती है वो होती है संचालन चक्र, यानी कि एक ऐसी अवधि जो इन दायित्वों के भुगतान के लिए निर्धारित की गई है और अगर निर्धारित नहीं भी है यानी कि पूर्व निर्धारित नहीं है तो कम से कम 12 माह की अवधि को इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। तो फिलहाल अगर हम चालू दायित्व और गैर चालू दायित्व में किन-किन मदों को शामिल करें इस बात को जानना होगा, तो यहाँ हमें संचालन चक्र के बारे में पहले जान लेना चाहिए। अब ये संचालन चक्र एक ऐसा पीरियड होता है, एक ऐसा समय होता है जिसके अंतर्गत हम ये मानते हैं कि इसके अंदर ही दायित्वों का जो भुगतान होता है उसको हमको करना होता है। और ये जो संचालन चक्र है वास्तव में ये व्यवसाय की संपत्ति और दायित्व से संबंधित एक अवधारणा है। संपत्ति के अंतर्गत हम मानते हैं कि हमारे पास दो प्रकार की संपत्ति होती है, एक तो होती है चालू संपत्ति और दूसरी होती है गैर चालू संपत्ति। और अगर वैसे ही अगर हम दायित्व के बारे में देखें तो एक तो होता है चालू दायित्व और दूसरा होता है गैर चालू दायित्व। अब जब हम संचालन चक्र की बात करते हैं तो ये वही अवस्था है जिनके अवधारणाओं के आधार पर चालू दायित्व है या गैर चालू, चालू संपत्ति है या गैर चालू, इसका निर्धारण किया जाता है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि चालू दायित्व क्या है। संचालन चक्र को अगर हम बेहतर तरीके से समझने का प्रयास करें तो वास्तव में संचालन चक्र वह समय होता है जो किसी संपत्ति को क्रय करने और उसके नगद एवं नगद तुल्य यानी कि कैश या फिर कैश के इक्विवेलेंट बनाने तक का जो समय होता है उसको इंतर, उसको इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। एक महत्वपूर्ण बात यह है कि वास्तव में जब हम यूज़ करते हैं शब्द कि संपत्ति को क्रय करने और उसको बनाने, तो इसके अंतर्गत केवल उन्हीं संपत्तियों को शामिल किया जाता है जिनका प्रयोग वास्तव में कच्चे माल से निर्मित माल बनाने में जिनका प्रयोग किया जाता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर संचालन चक्र की अवधि को मापा ना भी जा सके, एज्यूम न किया जा सके, तो भी इसको कम से कम 12 माह की अवधि का मान लिया जाता है। और किस प्रकार इसका प्रोसेस होता है, क्या होती है संचालन चक्र को कैलकुलेट करने की प्रक्रिया, आइए इस पूरी प्रक्रिया को समझने का प्रयास करते हैं।
संचालन चक्र के अंतर्गत संचालन चक्र की अवधि का निर्धारण निम्न है। संचालन चक्र ऑपरेटिंग साइकिल, कच्ची सामग्री का क्रय परचेस ऑफ रॉ मटेरियल, माना के स्टॉक चार माह रहा। इसके बाद कच्ची सामग्री से तैयार माल बनाने की अवधि processing of raw material of manufactured, माना निर्माण की अवधि दो माह रही। नेक्स्ट प्रोसेस होगा स्टॉक में तैयार माल, माना गया कि यह चार माह रहा। नेक्स्ट प्रोसेस होगा तैयार माल के विक्रय तथा व्यापारिक प्राप्य में परिवर्तन का समय, finishing goods sold and converted to trade receivable, माना कि तीन माह उधार की अवधि रही। और नेक्स्ट प्रोसेस होगा व्यापारिक प्राप्य की वसूली और नेक्स्ट प्रोसेस होगा नगद या फिर बैंक कैश और बैंक ट्रेड रिसीवेबल रियलाइज्ड। तो आपने देखा कि किस प्रकार संचालन चक्र की प्रक्रिया होती है। वास्तव में जब हम चालू दायित्व और गैर चालू दायित्व में अंतर करना प्रारंभ करेंगे तो यही संचालन चक्र की अवधि को ध्यान में रखते हुए हमको इन दोनों के बीच डिफरेंस को समझना पड़ेगा। तो सबसे पहले आइए देखते हैं कि चालू दायित्व क्या है। यहाँ पर चालू दायित्व का अर्थ होता है वो दायित्व जो बैलेंस शीट बनाने की तिथि के एक वर्ष के भीतर देय हो, या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि संचालन चक्र की अवधि के भीतर जो देय होता है। अगर हम बात करें चालू दायित्व की तो इसमें जो टॉपिक होते हैं उनको तीन भागों में बांटकर हम समझते हैं। पहला पॉइंट जो हमारे सामने आएगा वो होगा अल्पकालीन उधार, जिसे हम कहते हैं शॉर्ट टर्म बोरिंग। दूसरा जो होता है वो होता है व्यापार, जिसे हम कहते हैं ट्रेड पेबल। तीसरा जो होता है अन्य चालू दायित्व, अदर करंट लायबिलिटीज। अब जब हम बात करते हैं यहाँ सबसे पहले शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स की, जिसे हम अल्पकालीन उधार कहते हैं, इसके अंतर्गत किन किन मदों को शामिल किया जाता है? तो सबसे पहले इसके अंतर्गत हम ऐसे उधार को शामिल करते हैं जिनके भुगतान की जो अवधि होती है वो संचालन चक्र के अंतर्गत यानी कि चिट्ठा बनाने की तिथि से लगभग 12 माह के भीतर की होती है। अगर बिंदुवार हम इनको समझना चाहें तो इसके अंतर्गत हम किन किन मदों को शामिल करेंगे, आइए इस पर एक नजर डालें। तो सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे मांग पर देय ऋण यानी कि लोन पेबल ऑन डिमांड। दूसरा हम इसमें शामिल करेंगे संबंधित पक्षकार से प्राप्त होने वाले ऋण, और तीसरा इसमें आएगा जमा यानी कि डिपॉजिट, और चौथा हम इसमें शामिल करेंगे अन्य ऋण या अग्रिम, जिसे हम कहते हैं लोन एंड एडवांस।
अब हम इसके सेकेंड टॉपिक की बात करें, यानी कि ट्रेड पेबल, व्यापारिक देय। तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि ये वास्तव में व्यापार के सामान्य संचालन में जो उधार खरीदे गए माल होते हैं, जो उधार खरीदी गई जो वस्तुएँ होती हैं उनसे, और दूसरा एक चीज इसमें यह भी आता है कि जरूरी नहीं कि माल ही उधार खरीदा जाए, कुछ सेवाएँ भी उधार ली जाती हैं। तो उन, इन उधार खरीदे गए माल और सेवाओं की जो देय तिथि होती है वो 12 माह यानी कि संचालन अवधि के अंतर्गत देय होती है। और साथ में इसके अंतर्गत लेनदार या क्रेडिटर और बिल्स पेबल यानी कि देय विपत्र, इस तरह के मदों को भी शामिल किया जाता है। अब हम बात करें इसके दूसरे उपशीर्षक की, जिसके अंतर्गत हम अन्य चालू दायित्वों को शामिल करते हैं। तो आइए देखते हैं ये अन्य चालू दायित्व कौन-कौन से होते हैं, इसके अंतर्गत कौन-कौन से मदों को शामिल किया जाता है। तो सबसे पहले इसमें शामिल किया जाता है दीर्घकालीन ऋण जो वर्तमान में देय हैं, जिसे हम कहते हैं current maturities of long term loan. दूसरा इसमें शामिल किया जाता है ऋण पर अदत्त ब्याज जो देय नहीं है, जिसे हम कहते हैं interest accrued but not due on borrowing. तीसरा इसमें शामिल किया जाता है ऋणों पर अदत्त एवं देय ब्याज, interest accrued and due on borrowings. चौथा इसमें शामिल किया जाता है अग्रिम में प्राप्त आय, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस। अगला जो पॉइंट इसमें शामिल किया जाता है वो है अप्राप्त लाभांश, अनपेड डिविडेंड। साथ ही इसमें शामिल किया जाता है प्रतिभूति के आवंटन के लिए प्राप्त आवेदन राशि जो वापस करनी है या साथ में इस पर जो देय ब्याज है। कई बार हमने पहले भी देखा था बैलेंस शीट जब हम शेयर कैपिटल वाले चैप्टर में, तो वहां पर हमने देखा था कुछ राशि कई बार वापस करनी होती है और समय के अनुसार कई बार उन पर देय ब्याज भी निर्धारित कर दिया जा, कर दिया जाता है। तो इस अमाउंट को इसके अंतर्गत शामिल किया जाएगा, जिसे हम, अ, टॉपिक के अंतर्गत लिखेंगे application money received for allotment of securities and due for refund and interest due thereon. इस तरह से हम इसकी, अ, प्रविष्टि करेंगे। अ, नेक्स्ट जो इसके अंतर्गत शामिल किया जाएगा वो होगा अग्रिम याचना यानी कि कॉल्स इन एडवांस। अगली मद जो इसके अंतर्गत शामिल की जाती है वो है अदत्त परिपक्व निक्षेप और उन पर अर्जित ब्याज, अ, जिसे हम दर्शाते हैं unpaid mature deposit and interest accrued thereon. अ, अगली मद है ऋण पत्र जो भुगतान के लिए देय हो गए हैं और उन पर अर्जित ब्याज यानी कि unpaid mature debenture and interest accrued thereon.
साथ ही इसमें हम शामिल करते हैं अन्य देय राशियां यानी कि अदर्स पेबल्स। यहाँ पर एक जो महत्वपूर्ण बात ध्यान रखने योग्य है, जो हमने इस पूरे सीक्वेंस में सबसे पहले देखा, जिसे हम कहते हैं दीर्घकाल ऋण जो वर्तमान में देय हो, इसके अंतर्गत किन ऋणों को शामिल किया जाए, तो यहाँ पर हमको ध्यान में रखना है कि ऐसे दीर्घकालीन ऋण जिनमें से कुछ ऋण की राशि का भुगतान बैलेंस शीट के 12 माह की अवधि के अंतर्गत देय होते हैं, यानी कि उनका भुगतान किया जाना होता है, और उसे हम एक तो चालू दायित्व यानी कि करंट लायबिलिटी के अंतर्गत शामिल करते हैं और इसे हम अदर करंट लायबिलिटी के अंतर्गत ही लिखते हैं। अब इसके अगले शीर्षक यानी कि अल्पकालीन प्रावधानों की बात करें तो इसके अंतर्गत उन सभी प्रावधान को शामिल किया जाता है जो कि अल्पकाल, जिसे हम कहते हैं समय चक्र जो है, जिसको हमने निर्धारित किया था कि लगभग वो 12 माह की अवधि का होगा, उसके भीतर ही ये खर्च करने योग्य जो प्रावधान बनाए जाते हैं उन्हें हम अल्पकालीन प्रावधानों के अंतर्गत शामिल करते हैं। और बात करें हम कि ये जो अल्पकालीन प्रावधान है इसके अंतर्गत कौन-कौन से प्रावधान या किस-किस तरह के प्रावधान या फंड बनाए जाते हैं, तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि इसके अंतर्गत कर्मचारी हितार्थ यानी कर्मचारी के हित के लिए प्रावधान जो बनाया जाता है, जिसे हम कर्मचारी क्षतिपूर्ति कोष भी कहते हैं, एक तो इसको शामिल किया जाता है और दूसरा इसके अंतर्गत व्यय के लिए प्रावधान किया जाता है जिसे हम बोलते हैं फंड फॉर एक्सपेंसेस। छोटे-मोटे जो सन्ड्री एक्सपेंसेस होते हैं उनको एडजस्ट कर पाने के लिए कुछ प्रावधान, कुछ फंड बना दिए जाते हैं, उसको भी अल्पकालीन प्रावधान के अंतर्गत शामिल किया जाता है। और तीसरा प्रावधान जो है वो है कर के लिए प्रोविज़न फॉर फंड बनाया जाता है। कर की राशि अगर बहुत अधिक आ जाए तो किसी प्रकार से अचानक से कोई आर्थिक बोझ ना बनने पाए, इसके लिए पहले से ही करों के लिए प्रावधान बन जाता है। जबकि आपने जनरल एंट्रीज देखी, लेजर देखा, ट्रायल बैलेंस देखा, तो वहाँ पे कई जगह हमने देखा कि फाइनल अकाउंटेंसी जब हम करते हैं और बैलेंस शीट बनाते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, तो कुछ पॉइंट्स रहते हैं प्रोविज़न फॉर टैक्स के। तो वास्तव में ये वही प्रोविज़न है जो टैक्स के अमाउंट को कहीं ना कहीं एडजस्ट करने के काम आते हैं, जिससे अचानक से किसी प्रकार का कोई बोझ कंपनी पर ना पड़े। ठीक इसी प्रकार अगला जो प्रावधान होता है वो होता है प्रस्तावित लाभांश यानी कि प्रोविज़न डिविडेंड के लिए होता है। आ, कंपनी जब अपने सदस्यों से अंश पत्र या ऋण पत्र के माध्यम से ऋण लेती है उनसे एक प्रकार का, तो बदले में जो लाभांश उनको देना होता है उसकी राशि कहीं अधिक हो जाए तो उसको समायोजित करने के लिए प्रस्तावित लाभांश के लिए एक फंड पहले से बनाकर रखती है, जिसे हम कहते हैं प्रपोज डिविडेंड फंड।
एक फंड अन्य प्रावधान के लिए अलग से बनाया, बना दिया जाता है, जिसे हम अन्य प्रावधान बोलते हैं, अदर प्रोविजंस बोलते हैं। इसके अंतर्गत बहुत सारे छोटे-मोटे व्यय और आकस्मिक यानी अचानक से उत्पन्न हो जाने वाले व्यय जिनको हम एक्सपेक्ट नहीं किए रहते, इस तरह के व्ययों की पूर्ति के लिए फंड बनाए जाते हैं। कई बार कंपनी को कुछ ऐसी हानियाँ हो जाती हैं या कुछ ऐसे व्यय करने पड़ते हैं जो उसने पहले नहीं किए थे या जिनके बारे में उसने आ, सोचा नहीं था, एक्सपेक्ट नहीं किया था। तो ऐसी कंडीशन में कंपनी की आर्थिक स्थिति पर आ, कोई बुरा प्रभाव ना पड़े या अचानक से बहुत ज़्यादा खर्च का दबाव मत बन जाए, इसके लिए छोटे-मोटे इस तरह के खर्चों के लिए एक अदर प्रोविज़न यानी अन्य प्रावधान बना दिया जाता है। तो ये तो हमने बात की जबकि हम अल्पकालीन प्रावधान बनाते हैं। अल्पकालीन प्रावधान के का जो मेन शीर्षक है उसके अंतर्गत हमने देखा कि कौन-कौन से उपशीर्षकों को हमने उसमें शामिल किया। और इस तरह से अब तक हमने देखा कि बैलेंस शीट के बारे में हम बात कर रहे थे और इस बैलेंस शीट में दायित्व साइड में कौन-कौन से शीर्षक आएंगे और उसके अंतर्गत उपशीर्षक में किन-किन मदों को हम यहाँ पर लिखेंगे।